Biology class 12 वंशागति और विविधता अर्थात inheritance and variations के अंतर्गत पार्ट एट लेकर के आए हैं। इसके पहले सेवेंथ पार्ट अपलोड हो चुके हैं, अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखे हैं तो जाकर के देख सकते हैं, बहुत ही अच्छी तरीके से समझाया गया है। आज के वीडियो में लिंग निर्धारण को चित्र और उदाहरण सहित समझाएंगे।
लिंग निर्धारण के अंतर्गत मानव में गुणसूत्रों का आइडियोग्राफ समझाएंगे, मनुष्य में लिंग निर्धारण कैसे होता है पूरी प्रक्रिया समझाएंगे, पक्षियों में लिंग निर्धारण की क्रिया, drosophila में लिंग निर्धारण की क्रिया और मधुमक्खी में लिंग निर्धारण कैसे होता है पूरी प्रक्रिया चित्र और उदाहरण सहित अच्छे से समझाएंगे। चलिए शुरू करते हैं।
देखिए, कुछ निम्न श्रेणी के जंतुओं को छोड़कर सभी जंतुओं में नर तथा मादा जनन अंग अलग अलग शरीर में पाए जाते हैं। यानी कुछ छोटे जो जंतु होते हैं, जो निम्न श्रेणी के जंतु होते हैं, अगर उनको छोड़ दें तो शेष जितने भी जंतु पाए जाते हैं उसमें नर अलग होता है और मादा जनन अंग अलग होता है, अलग अलग होता है। इसीलिए वो एक लिंगी होते हैं। एक लिंगी ऐसे प्राणी जिसमें नर जनन अंग अलग शरीर में और मादा जनन अंग अलग शरीर में हो, उन्हें एक लिंगी कहा जाता है। तो जैसे मनुष्य, मनुष्य में नर और मादा की शारीरिक रचना में अंतर होता है, अलग अलग पाए जाते हैं, शरीर की रचना में भी अंतर है, इसी को लैंगिक द्विरूपता कहा जाता है या सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म कहा जाता है। तो देखिए, लिंग निर्धारण को समझाना है, इसलिए यहाँ पर मैंने मानव के गुणसूत्रों का आइडियोग्राफ बनाया हुआ है। देखिए, मनुष्य की प्रत्येक कोशिका में, जो मानव है, मानव की प्रत्येक कोशिका में, प्रत्येक कोशिका में, कोशिका में 46 गुणसूत्र होते हैं। हर एक कोशिका में मनुष्य के 46 गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो यहाँ पर वो 46 गुणसूत्र हमने बनाया हुआ है, उनको नंबरिंग भी किया हुआ है, 1 2 3 4 5 6 7 8 से लेकर के 23 तक। अब देखिए 23 तक ही क्यों? क्योंकि गुणसूत्र जो होते हैं वो जोड़ों में होते हैं, गुणसूत्र जोड़ों में होते हैं। तो एक को मैंने जोड़ा पूरा लिखा हुआ है। तो प्रत्येक मानव कोशिका में 46 गुणसूत्र होते हैं। इसी को हम लिख सकते हैं कि मानव की प्रत्येक कोशिका में 23 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, 23 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं। चाहे आप कहो कि मानव की प्रत्येक कोशिका में 23 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, चाहे कह दीजिए कि मानव की कोशिका में 46 गुणसूत्र होते हैं। तो उन्हें 23 जोड़ी को यहां पर बनाया गया है। अब देखिए, इसमें से जो 22 जोड़ी गुणसूत्र होते हैं, 22 जोड़ी जो गुणसूत्र होते हैं, यानी कि यहां से ये, ये, ये और यहां तक, ये जो 22 जोड़ी गुणसूत्र हैं, इन्हें क्या कहा जाता है? 22 जोड़ी गुणसूत्र समजात होते हैं, समजात होते हैं, इन्हें ऑटोसोम कहा जाता है।
ऑटोसोम जो 22 जोड़ी गुणसूत्र हैं ये समजात होते हैं, इन्हें ऑटोसोम कहा जाता है। ऑटोसोम कहो चाहे दैहिक गुणसूत्र कहो, दैहिक गुणसूत्र कह दो। और जो 23वीं जोड़ी का गुणसूत्र होता है, 23वीं जोड़ी के जो गुणसूत्र होते हैं, जोड़ी के जो गुणसूत्र होते हैं उन्हें एलोसोम्स कहा जाता है। एलोसोम्स कहो या उन्हें हेट्रोसोम कहा जाता है, हेट्रोसोम्स कहा जाता है, या उन्हें लिंग गुणसूत्र कहा जाता है, लिंग गुणसूत्र कहा जाता है। यानी 23वीं जोड़ी का जो गुणसूत्र है उसे एलोसोम्स या हेट्रोसोम्स या लिंग गुणसूत्र कहा जाता है। अब देखिए जो 22 जोड़ी गुणसूत्र है जिन्हें ऑटोसोम कहा था, ये समजात होते हैं, यानी कि समान होते हैं। देखिए बराबर हैं, समान हैं, लेकिन जो 23वीं जोड़ी का गुणसूत्र है ये तो समान है पर ये असमान है, एक छोटा है एक बड़ा है। तो जो समान है वो स्त्री का गुणसूत्र होता है, यानी स्त्री में जो 23वीं जोड़ी का गुणसूत्र है, स्त्री में जो 23वीं जोड़ी का गुणसूत्र होता है वो समान होता है, समान होता है, इसीलिए उसे समजात कहा जाता है, समजात। स्त्री में 23वीं जोड़ी का गुणसूत्र समान होता है इसलिए उसे समजात कहा जाता है, जबकि यह है क्या, लिंग गुणसूत्र ही होता है। जबकि पुरुष की अगर बात की जाए, अगर यहाँ पर ये पुरुष का होता तो पुरुष की बात की जाए तो 23वीं जोड़ी का गुणसूत्र समान नहीं होता है, एक बड़ा होता है और एक छोटा होता है। 23वीं जोड़ी का गुणसूत्र एक बड़ा और एक छोटा होता है। अगर पुरुष की बात की जाए, यहां पर मैंने दो इसलिए बनाए हुए हैं क्योंकि स्त्री पुरुष दोनों को समझाना था। अगर आप केवल पुरुष का बनाएंगे तो केवल ये बनाइए, इसको मत बनाइए। अगर केवल स्त्री का बनाते हैं तो ये बनाइए, ये वाला मत बनाइए। हमने दोनों बनाया क्योंकि दोनों को समझाना है। तो अब ये जो बड़ा वाला गुणसूत्र है इसे क्या कहेंगे, इसे एक्स कहा जाता है, एक्स। और जो छोटा वाला गुणसूत्र है इसे वाई कहा जाता है। बड़े वाले गुणसूत्र को एक्स कहा जाता है, छोटे वाले गुणसूत्र को वाई कहा जाता है। इस तरह से पुरुष में एक्स वाई गुणसूत्र पाए जाते हैं, लिंग गुणसूत्र हैं। कैसे हैं? लिंग गुणसूत्र होते हैं, लिंग गुणसूत्र होते हैं पुरुष में। और स्त्री में चूंकि दोनों समान हैं, सम जाते हैं, इसलिए स्त्री में एक्स एक्स लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं, लिंग गुणसूत्र पाए जाते हैं। तो पुरुष में एक गुणसूत्र बड़ा होता है, एक छोटा, यानी एक सबके जैसा होता है, एक छोटा होता है। तो सबके जैसे वाले को एक्स और दूसरे वाले छोटे वाले को वाई कहा जाता है। जबकि स्त्री में समान होते हैं इसलिए समजात होते हैं, इसलिए उन्हें एक्स एक्स कहा जाता है। अब आपको यहां पर एक बता दें, जो क्वेश्चन पूछा जाता है कि लिंग निर्धारण का गुणसूत्री सिद्धांत किसने दिया था, यह क्वेश्चन पूछा जाता है। लिंग निर्धारण का, निर्धारण का गुणसूत्रीय गुणसूत्रीय सिद्धांत किसने दिया था? तो इस सिद्धांत को मैकलंग ने दिया था। मैकलंग ने सन 1902 ईस्वी में दिया था। लिंग निर्धारण का गुणसूत्रीय सिद्धांत वैज्ञानिक मैकलंग ने सन 1902 ईस्वी में दिया था। आपको बता दें कि ये जो 22 जोड़ी समजात गुणसूत्र हैं, इन्हें दैहिक गुणसूत्र भी कहा जाता है और दैहिक गुणसूत्र कहा जाता है और इस पर शारीरिक एवं क्रियात्मक जीन उपस्थित होते हैं। इन पर शारीरिक एवं क्रियात्मक जीन पाए जाते हैं। इन सभी पर शारीरिक और क्रियात्मक जीन, जबकि ये जो लिंग गुणसूत्र होते हैं इस पर लिंग निर्धारण के लिए जीन पाए जाते हैं। चलिए अब मानव में लिंग निर्धारण कैसे होता है, मानव में लिंग निर्धारण क्रिया को समझा देते हैं। तो देखिए, मनुष्य में लिंग निर्धारण या सेक्स डिटर्मिनेशन इन ह्यूमन, तो मनुष्य की कायिक कोशिकाओं में 46 गुणसूत्र अर्थात 23 जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं, मैंने अभी आपको बताया था, जिसमें से 22 जोड़ी ऑटोसोम होते हैं, ये भी आपको समझाया, और 23वीं जोड़ी एलोसोम या हेट्रोसोम होते हैं, ये भी आपको बताया। और जो हेट्रोसोम या एलोसोम होते हैं उन्हें लिंग गुणसूत्र कहा जाता है, और यही लिंग गुणसूत्र लिंग का निर्धारण करते हैं, इन्हें ही लिंग निर्धारण गुणसूत्र कहा जाता है। स्त्रियों में ये समान होते हैं, लेकिन पुरुषों में एक बड़ा और एक छोटा होता है। छोटे को वाई गुणसूत्र लिखते हैं। इस प्रकार पुरुषों में एक्स वाई और स्त्रियों में एक्स एक्स गुणसूत्र पाए जाते हैं। इस प्रकार से हम कहें तो अगर पुरुष की बात करें तो पुरुषों में 44 प्लस एक्स वाई, इस प्रकार से 44 प्लस एक्स वाई छियालीस गुणसूत्र हो जाएंगे, गुण सूत्र हो जाएंगे। अगर स्त्रियों की बात करें तो स्त्री में 44 प्लस एक्स एक्स, इस प्रकार से 46 गुणसूत्र होते हैं। ये पुरुष और स्त्री का हो जाएगा। अब लिंग निर्धारण कैसे करेंगे, देखिए आपको समझा देते हैं लिंग निर्धारण के लिए। तो यहां पर लिखते हैं पुरुष, आप इसको पिता भी मान सकते हो, तो ये हो जाएगा 44 प्लस एक्स वाई, और यहां लिखिए स्त्री, आप इसको माता भी मान सकते हो, तो इसका हो जाएगा 44 प्लस एक्स एक्स। अब इन दोनों के बीच क्रॉस करवा देते हैं, और क्रॉस करवाने पर पहले इनके गैमीट्स को निकाल लेते हैं। देखिए 22 प्लस एक्स हो जाएगा और इसका गैमीट्स निकलेगा तो 22 प्लस वाई हो जाएगा। इसी तरह से इसका 22 प्लस एक्स हो जाएगा, आधा कर देंगे, और इसका 22 प्लस एक्स हो जाएगा। ये आधा आधा हो गया, गैमीट्स निकल आए। ये क्या है, गैमीट्स हो जाएंगे। अब क्रॉस करवा देंगे तो क्रॉस इसका और इसका जब होगा तो ये हो जाएगा 44 प्लस एक्स एक्स, इसका और इसका जब होगा तो ये हो जाएगा चवालीस प्लस एक्स एक्स, और इसका इसका जब क्रॉस होगा तो चवालीस प्लस एक्स वाई, और इसका इसका जब क्रॉस होगा तो हो जाएगा चवालीस प्लस एक्स वाई। अब देखिए जब एक्स वाई था तो पुरुष था, इसका मतलब ये संतान कैसी हुई, तो ये संतान हो जाएगा लड़का, ये हो जाएगा लड़का, जहां जहां पर वाई है वो लड़का, और जहां जहां पर वाई नहीं है वो लड़की हो जाएगी। इस तरह से लिंग निर्धारण होगा। अगर आप ऐसे नहीं करना चाहते हैं तो यहीं पर हम आपको बता दें कि इस तरह से भी आप कर सकते हैं। यहां लिखिए पुरुष, इधर लिखिए स्त्री, पुरुष का एक्स वाई और स्त्री का एक्स एक्स हो जाएगा। अब इनके गैमेट्स निकालेंगे, एक्स इसका हो जाएगा वाई, इसका निकालेंगे एक्स, इसका हो जाएगा एक्स, और इसका इसका क्रॉस करवाएंगे तो एक्स एक्स आएगा, इसका इसका कराएंगे तो एक्स एक्स आएगा, इसका इसका कराएंगे तो एक्स वाई, और इसका इसका कराएंगे तो एक्स वाई, इस तरह से आ जाएगा। तो ये जहां जहां पर केवल एक्स एक्स है वो सभी पुत्रियां हो जाएंगी, पुत्री ये हो जाएगी पुत्री, ये हो जाएंगे जहां पर वाई है वो सभी हो जाएंगे पुत्र। इस तरह से जो वाई गुणसूत्र है, वाई गुणसूत्र लिंग का निर्धारण करता है, लिंग का निर्धारण करता है, यानी जो छोटा वाला गुणसूत्र होता है उसी से लिंग का निर्धारण होता है कि लड़का होगा कि लड़की होगी। चलिए अब पक्षियों में लिंग निर्धारण क्रिया को समझा देते हैं। पक्षियों में लिंग निर्धारण कैसे होता है बता देते हैं। तो पक्षी में लिंग निर्धारण, पक्षियों में नर समयुग्मकी होता है। जो नर होता है पक्षी में वो समयुग्मकी होता है, इसीलिए ये केवल एक ही प्रकार के गुणसूत्र जेड वाले युग्मक बनाते हैं। तो नर को लिख लेते हैं जेड जेड, और जबकि मादा विषम युग्मकी होती है जो दो प्रकार के गुणसूत्र बनाती है। जो मादा है वो विषम युग्मकी है, डब्लू और जेड प्रकार के गुणसूत्र बनाती है। अब डब्लू गुणसूत्र वाले अंडों के निषेचन से मादा और जेड गुणसूत्र वाले अंडों के निषेचन से नर बनता है। तो चलिए इनके गैमीट्स निकाल लेते हैं इस तरह से, युग्मक निकाल लेते हैं इस तरह से, और फिर निषेचन करवा देंगे। इसका और इसका निषेचन होगा तो ये आ जाएगा जेड डब्लू, इसका और इसका निषेचन होगा तो ये आ जाएगा जेड जेड, फिर इसका और इसका जेड डब्लू, इसका और इसका निषेचन होगा तो जेड जेड। अब देखिए जो बताया था कि पक्षियों में नर समयुग्मकी होता है, तो जहां जहां पर समयुग्मकी है ये सभी नर पक्षी हो जाएंगे और ये सभी मादा पक्षी हो जाएंगे।
इस तरह से पक्षियों में लिंग निर्धारण की क्रिया होगी। चलिए अब drosophila में, बहुत इंपॉर्टेंट है, drosophila में लिंग निर्धारण को समझा देते हैं। तो drosophila में लिंग निर्धारण की क्रिया, drosophila में चार जोड़ी गुणसूत्र पाए जाते हैं। जो drosophila है इसमें चार जोड़ी यानी आठ गुणसूत्र पाए जाते हैं, आठ। इनमें से तीन जोड़ी ऑटोसोम यानी छह गुणसूत्र ऑटोसोम होते हैं और नर और मादा में एक जैसे होते हैं तथा एक जोड़ी लिंग गुणसूत्र एक्स वाई होते हैं। नर में एक्स वाई और मादा में एक्स एक्स के द्वारा प्रदर्शित किया जाता है। इस प्रकार नर drosophila का कैरियोटाइप, ये यहां लिखते हैं नर drosophila, यहां लिखते हैं मादा drosophila. नर drosophila का सिक्स प्लस एक्स वाई हो जाएगा और मादा drosophila का सिक्स प्लस एक्स एक्स हो जाएगा। अब देखिए इसका क्रॉस करवा करके आपको दिखाते हैं। यहां पर नर लिख लेते हैं, यहां पर मादा लिख लेते हैं। नर जो था इसको अंग्रेजी में मेल कहा जाता है, मादा जो है इसको अंग्रेजी में फीमेल कहा जाता है। अब नर में यहाँ सिक्स प्लस एक्स वाई गुणसूत्र, देखिए कैरियोटाइप नर का था, मादा का था सिक्स प्लस एक्स एक्स था। अब इसके गैमीट्स को निकाल लेते हैं तो यहां हो जाएगा थ्री प्लस एक्स और वाई बचा है तो थ्री प्लस वाई दूसरे में हो जाएगा, हाफ करेंगे और ये अलग अलग कर देंगे दोनों का। फिर इधर भी थ्री प्लस एक्स हो जाएगा और इसका निकालेंगे तो थ्री प्लस एक्स हो जाएगा। अब ये गैमीट्स सबके निकल आए हैं, अब क्रॉस करवा देना है तो इसका इसका जब क्रॉस होगा तो ये सिक्स प्लस एक्स एक्स आएगा और इसका इसका जब क्रॉस होगा तो सिक्स प्लस एक्स एक्स आएगा। इसी तरह से वाई वाले का जब इससे क्रॉस होगा तो सिक्स प्लस एक्स वाई आ जाएगा और इसका वाई वाले का भी इससे होगा तो सिक्स प्लस एक्स वाई आ जाएगा। वाई, ये वाई है सिक्स प्लस एक्स वाई क्योंकि यहां पर वाई था। अब देखिए जहां जहां पर केवल एक्स एक्स है ये सभी क्या हो जाएंगे, फीमेल हो जाएंगे। फीमेल, ये भी फीमेल हो जाएगा क्योंकि देखिए मादा का क्या था सिक्स प्लस एक्स एक्स, तो ये मादा हो जाएगी, मादा पक्षी, मादा पक्षी। और जहां पर सिक्स प्लस एक्स वाई है ये सभी नर हो जाएंगे, नर यानी मेल हो जाएंगे। इस तरह से drosophila में लिंग का निर्धारण हो जाएगा। चलिए अब मधुमक्खियों पर, मधुमक्खियों में लिंग निर्धारण क्रिया को समझा देते हैं जो वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट है। तो देखिए मधुमक्खी में लिंग निर्धारण, या इसी को पूछा जाता है कीटों में लिंग निर्धारण की क्रिया, कीटों में लिंग निर्धारण कह देते हैं, या फिर कह देते हैं आगुणित द्विगुणित प्रकार का लिंग निर्धारण समझाइए। आगुणित द्विगुणित प्रकार का लिंग निर्धारण क्या होता है, किसी भी नाम से पूछा जाए आपको मधुमक्खी में लिंग निर्धारण क्रिया की ही लिखना है। तो मधुमक्खी तीन प्रकार की होती हैं, सामान्यतः मधुमक्खियां तीन प्रकार की होती हैं। रानी मधुमक्खी द्विगुणित होती है, बत्तीस गुणसूत्र पाए जाते हैं, टू एन लिख सकते हैं इसको हम।
श्रमिक मधुमक्खी द्विगुणित होती है, बत्तीस गुणसूत्र पाए जाते हैं, टू एन लिख सकते हैं इसको हम। नर या ड्रोन जो मधुमक्खी होती है इसमें सोलह गुणसूत्र पाए जाते हैं, ये अगुणित होती है। अब ये दो द्विगुणित थी, ये अगुणित है, इसलिए इसको अगुणित द्विगुणित प्रकार का लिंग निर्धारण कहा जाता है। देखिए अब इधर हम लिख लेते हैं नर, ये नर, नर कौन होता है तो ड्रोन होता है। इधर लिख लेते हैं मादा, मादा कौन होती है तो रानी मक्खी होती है, रानी लिख लेते हैं। जो नर है वो एन है, यानी ड्रोन सोलह गुणसूत्र पाए जाते हैं, जबकि जो मादा मधुमक्खी है ये टू एन होगा क्योंकि बत्तीस गुणसूत्र पाए जाते हैं। अब देखिए यहां पर नर में समसूत्री विभाजन होगा, समसूत्री विभाजन होगा और समसूत्री विभाजन के द्वारा युग्मक निर्माण होगा, युग्मक बनेगा, युग्मक का निर्माण होगा। और युग्मक कैसा होगा तो शुक्राणु होगा, ये युग्मक शुक्राणु होगा। अब इधर देखते हैं, ये जो मादा रानी मक्खी होती है, जो रानी मक्खी होती है, ये रानी मक्खी दो प्रकार के अंडे देती है, दो प्रकार के। कौन कौन से अंडे देती है तो यहां देखिए अर्धसूत्री विभाजन। अब देखिए जो रानी मधुमक्खी है यहां पर अर्धसूत्री विभाजन होगा, अर्धसूत्री विभाजन के द्वारा दो प्रकार के अंडे देती है। कौन कौन से? एक तो निषेचित अंडे, निषेचित अंडे देती है और दूसरा अनिषेचित अंडे देती है। अनिषेचित अंडे, निषेचित अंडे और अनिषेचित अंडे, दो प्रकार के अंडे देती है। अब ये जो निषेचित अंडा है या ओवा है, इधर स्पर्म है उधर ओवा है, तो यहां पर क्रॉस हो जाएगा, फर्टिलाइजेशन हो जाएगा, निषेचन हो जाएगा और निषेचन के बाद में यहाँ टू एन आएगा, यानी मादा मधुमक्खी बनेगी, मादा मधुमक्खी बन जाएगी। अब ये मादा जो मधुमक्खी है दो प्रकार की होती हैं, जो मादा मधुमक्खी है दो प्रकार की होती हैं। जिसको शाही जेली मिलती, जिसको शाही जेली मिली वो रानी बन जाती है, क्वीन बन जाती है। जिसको शाही जेली प्राप्त होती है वो रानी मधुमक्खी बन जाती है और जिसको नहीं प्राप्त हुई वो श्रमिक बन जाती है। जिसको शाही जेली मिली उसको वो रानी मधुमक्खी बन गई और जिसको नहीं मिली वो श्रमिक बन गई, वर्कर बन गई। अब यहां देखिए इधर जो अनिषेचित अंडा है तो बिना रानी में ये क्षमता होती है कि वो अनिषेचित अंडे से बिना निषेचन के ही, बिना निषेचन के ही अनिषेक जनन के द्वारा अंडा बना देती है या अनिषेक जनन के द्वारा ड्रोन का निर्माण कर देती है। बिना निषेचन के ही ड्रोन बन जाता है। ऐसे ही संतान पैदा हो जाती है, ड्रोन या नर पैदा हो जाता है, निषेचन भी ना हो और संतान पैदा हो जाता है। तो ड्रोन बिना निषेचन के बनता है, कैसे? अनिषेक जनन के द्वारा।
अनिषेक जनन के द्वारा ड्रोन का निर्माण हो जाता है। आप देखिए, रानी भी बन गई, श्रमिक भी बन गई, ड्रोन भी बन गई, तीनों का लिंग निर्धारण हो गया है और इस प्रकार से मधुमक्खी में लिंग निर्धारण की क्रिया हो जाएगी। तो ये मैंने अपने चरण में अलग से बताया हुआ है, केवल मधुमक्खी में लिंग निर्धारण की क्रिया भी समझाया हुआ है और drosophila में भी लिंग निर्धारण समझाया हुआ है, मानव में लिंग निर्धारण की क्रिया को भी समझाया हुआ है। इस तरह से पक्षियों में लिंग निर्धारण कैसे होता है वो भी समझाया हुआ है। अगर आप लोग विद नोट्स देखना चाहते हैं तो वो वीडियो जाकर के देख सकते हैं। आशा है आपको वीडियो अच्छी तरह से समझ में आया होगा। समझ में आया हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने सभी दोस्तों में शेयर कीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। धन्यवाद।